यह है एपी नियोगोच नेटवर्ड और आप देख रहे हैं आखर प्धरी खबरों की परताल तरह तक जन अधिकार पार्टी के रस्टी अध्यक्ष रकेश रंजन और पपुयादों ने सहाफुर में अपने पार्टी के उमिद्वार रकेश मिस्रा की चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि 30 साल में लालू और नितिष ने कैसे बिहारियों को आपस में बाटने का काम किया है नितिष कुमार के 15 साल के कार्यकाल की एक चुटकी लेते हुए कहा कि बिशेस राज्जी की दर्जा साथ निश्चे योजना बाड रोजगार ये सब एक लुबावने वादे ही रह गए करुना काल की चर्चा करते हुए कहा कि 32 लाख बिहारियों की दुसरी राज्जी से वापसे आने के बाद उन्हें काम तिस लाग बिहारियों को दूसरे राज़े से बिहार वापस लाने के काम सिर्फ मैंने ही किया है ना कि बिहार सरकार ने NCR की हवाला देते हुए कहा कि बिहार में क्राइम का ग्राफ्ट एक नंबर पर है साथ ही पूरे देश में बिहार 25 वी नंबर पर बुकमरी और बेरोजगारी के 25 वी नंबर पर है अगर हमारी पार्टी सत्ता में आई तो बुजूर्ग और महिलाओं के खातों में प्रतिमां तिन हजार ख़द आपूर्तिस की देंगे मैं आपको मैं आपको बचन देता हूँ नहीं मिलेगा कोई टेंडर तीन सचार सो तीन हजार करोड करोड का नहीं होगा हाट का इलाज को भी घासे नीचे जिस जाज का लोग होगा उसको फ्री करेगा पपुयादर की सरकार एक उर्पया नहीं लगे किसी भी जाज को के लोग डॉक्टर जो जाज लिखता है जांच और जिसमें तीन हजार चार हजार रुपया लगता है एक साथ के अंडर हर ब्रोग में जाज को हम फ्री करेंगे किसी के जाज में कोई पैसा नहीं लगेगा यह मैं आपको बता देना चाहता है किसी के जाज में यह जाज रखना है मैं हाथ जोड़ करके करें जा रहा हूँ परती किया पपर मेरा पहले में आपको लगे कि पपू याद आपके बेटे की तरह है इसमें कोई जात नहीं है सर मैं हमें का से इसलिए नहीं लोटा था कि मैं जात करूँ सर मैं अपने बाप के घर में है यह 16 करों रुपिया मैं अपने जमीर बेश करके दिए यह किसी ने दिया नहीं है पटना का पार हो यह सिंकी बुखार एक बाप एक बाप मैं हाँ जोड़ के भीक नमता हूँ तीन साल के लिए पपू याद दूब को हर घर में पपू पपू अठाइस साल हो गया दो घंटे हम नहीं सोड़े दो घंटे दो घंटे अंकिन गर्टी जो होगा यहां जो सबसे गरीब होगा मुखमंत्री उसके घर में होगा यह मैं बचन दे करके जाता हूँ तीन महने के अंदर कोई गरीब भूज नहीं जाएगा किसी को एक रुपिय नहीं लगेंगे यह भरोसा यदि आपको पक्पू यादब पर है कि दो साल के अंदर जो भी इंटर से एमे किया हुआ यूथ लर्का और नर्की है या तो 14,000 से 20,000 का रुजगार देंगे या तो 6,000 रुपिया महिना तीन महिने के बाद ही हर यूथ और बेटियों के एकाउंट में अठाज तारी को चला जाएगा यह मैं आपको बचल देता और दो साल के अंदर रुजगार 14,000 बेटियों को 20,000 यूथ को हर परिस्टितूट मैं बहुत सारे चीज़ उसमें लिख्खे हुई कि कैसे हम रोजवाद दे मेरे पास महावीर, मेरे पास कर्म मेरे पास लोडिक, सलहे, चोहरमल मेरे पास इतने पुरिया टक हैं कि हम चार करोर नोकी दे सकते हैं बस इक्षा सक्की नहीं है ये लोग हमेशा जाट पास करता है ये गट बंधन जाट करके पपू यादब का गट बंधन किसी से हो जाए आपकी गरीब द्यागी है और बिजेपी कह자 रहा हरा और निवेश को निवेश करा रहा हरा और ने जीपा को फांग्रेस को और पपू कहरा बचाव भिहार को पप्पु कह रहा है बचाओ विहारियों को पप्पु कह रहा है मैं यूज से आगरा करूँगा एक बार सपना देखे एक बार अपने भाई पर भरुसा की लगाए मैं एक भी बेपाडियों को 12 बजे राज दुकान खुलेगा कोई इंकम टेक्स और सेल टेक्स कोई धरोगा क आपके घर पर आपके दुकान नहीं पहुंचेगा मैं आपको बसंदेता हूं साल में एक बार मात आपको टेक्स भरना पड़ेगा तीन साल के अंदर उतनी फ्रक्री लाओंगा जिसका अंदाज आपको नहीं है टेक्स पड़ी करेंगे जी अस्टी का पैसा हम भार उसकार क मेरा गरी मेरे विहार में डाने एक जेंगी यह सारी चीजें में आपको वादा करके जाने ने आपको यदि छिनियां है पपू चछबंसी 17 ए पपू मंधल एक टू में सर्फुन है आपको समय हरप्र कोई कि हर भाई कप पर हर मांक कोई कई हर यूज के मुश्कुराने का पपुष आपको पिश्वास हो तो आप एक ऐसे सचे इंसान जिसने अपनी सारी चीज छोड़ करते हैं मैंने उस बेक्टी को दिया मैं दिल से कहता हूँ आप इनको जिता के भेजना हैं यादि तीन मेहने के अंदर हर गौं में एंबुलेंस नहीं होगा तो पपुष आदबराजनी की छोड़ेगा हर महला का भुजूर महला का गरिबां का पेंसन तीन हजार रुपिया हम करेंगे तीन सो चोशनी और अठाज तारी को वो पेंसन सब के अपांड में जागा हर महने के अठाज तारी को जो बिलओ पवर्टी लेने जो भी जाग के गरिब है उसके यहाँ साथ के जी अर्ब आटा चावल उसके घर पर पांड के जी दाल शर्सों का तेर अठाज तारी को पहुंचेगा आकि गणी को किसी से भीक माखना ने परे अथासारी कोते हैं और जब सक्षैझ से घड़ावन है तब तक कोई जली तो परजुन नहीं कर सकता भारत любим दिजुन नहीं कर सकता झाल झाल